दोस्तो आई मैं कहा सकता हूं यूटुब में पहली बार और इंडिया में पहली बार यह ब्रीड आपको दिखाने जा रहा हूं तो भीया क्या ब्रीड है यह सब्सक्राइब कर दोस्तों यह बाल थोड़े से उल्टे होते हैं इस कारण इंको रिज बैक करते हैं यह देखिए यह मार्क है इनका और हाइट इसकी मैं कहा सकता हूँ ग्रेडन से थोड़ी कम है में नमचें वह बष्कराइब कर साफट परिएंटू तो शेर का शिकार करना क्या हूं मतलब किस बाक्ता है कि उनको शेर आते होंगे तो उसको सिकोर्टी पर मसे रखते हैं जैसे बेडे बक्लियों गए रहा है तो कैसी ब्रीड लगी है यह काफी सुपब ब्रीड है मैं लाश्क 13 साल से रख रहा हूं इस बैख एक तो रफेंट ब्रीड है इनमें जाज इसको बीमारी नी आती अब दिली का तैंब आपको पता है तक जाता है और सर्दियों पान जी जाता है इन्हें कोई फर्क नी पड़ता कैसी तेमरेचर में रखो ठंडे में गर्मी में बीमारी बहुत कम आती है जैसे हमारे जर्मेश यह ज़िए अ अब नोग फीट दो कुछ भी खिलाओ सुल्तान कम अचाश का नाम सुल्तान है तो भीया आपके मतलब यह ब्रीडिंग आपने कैसे सोचा कि मैं यह इंडिया में लेगा आप से तीरा साल पहले स्कूल तो इसको रखा था तो उस्टाम इन शिफ शोक में रखा था तो बच्पन वाला भी दिखाता हो वह लाना भीया जरा दोस्तों आपको दिखाना जाते हो बच्पन यह कैसे लगते हैं कर देख दो दोस्तों यह देखिए हाइट तो खड़े करके पता लगेगी मतलब बड़ा बल्की सा डॉग अई और फेस देख लो आप बिलकुल ही जैसे कि आपका संभाल लेगा अग्रेसिवनेस है इसमें इसको करते हैं सेफ्टी परपस से पर पर गया वहां पर गया उठागे लाना इसको अब बच्चा तो ऐसे लगता है जैसे कोई स्ट्री डॉग है अब देख सब्सक्राइब करते हैं अच्छा यही पचाना रिजबैक मतलब बाल उल्टे आएं और क्या खासी तब इसकी आप बताना चाहते हैं बाकी जो मैंने आपको बता है कि खाने में कुछ भी को इनकरानी कहते है कि लाई टेंपरेचर को इस्टी नहीं है काफी रफ और ब्रीड है पचास लीडी टेंपरेचर में भी रहा लेंगे और माइनस में भी रहा लेंगे रफ और टफ है मलग खर्चा कोई भी बीमारी का घर्चा हुए तो ज्यादा एक्स्पेंसिव रीड है यह प्राइज का 50-50 चाम में से लिए नहीं है तो खाने में क्या खाते हैं अच्छा रॉयल ब्रीड है दोस्तों यह देखिए आपको ब्रीड के यह कैसी लगी प्लीज नीचे कमेंट करना और यह देख लिए रिज बैक दो अडेल फिमेल है आपर और दो मेल है एक मेरा 10 साल का मेल है एक मेरा 11 साल का मेल हुई तो एज लाइफ स्पैन कितना होता है एक मेरा पास रेड कलर में आई इस बार लेगो उसको दिखाने मेल लोग वा सोचाएं कि डोबर मैं जी मिक्सा लिए लिए कि नो पर इजबेक से आया है लाइए बहु लगते है पूरे अब फोटो देखेंगे यूट्योप यह दिखेंगे तो आपको लगी हलकड हो गया बच्छ में पुच्छा देखने कि तो अहलागी कि दूस्टो मैं सही में कहा रहा हूँ अगर आपने एक भी घर में रख लिया मैं कहता हूँ दस-दस गाउं तक पैचान हो जाएगी बंदे ने कुटा रखा हुआ है सबसे में ली यह कि बंदा यह नहीं देखता है कोई बाल बूल ज्यादा फोलनी होते टेंपरचर इसू नहीं है खाने पिना को इसू नहीं कुछ भी रखो कैसे खिला और रफंट बाल बूल तो जड़ते ही नहीं होंगे इसके डोक्टर के नहीं जाते भी है मेरे पास जो अर बंदे खाली है और हुआ दूपर रोमेटिंग और यहां लोगों मैंने मेडिसीन में निदेश को नेक्ट देल को परफेक्ट चलो दोसों अगर आपको रफंट अफ ब्रीड चाहिए तो यह देख लीजिए रिस बैक भी आ गई है हमारे यूट्यूब क्लेक्शन में और य इनकी फीमेले में देखा देता हूँ कि क्या क्वालिटी है इनके पास मेल मैं चाहँ तो मैं बांद सब्सक्राइब आपको यह दिख जाएगा बांद दी जिया डॉक्शो में यह ब्रीड जाती है और लेकिन कंपिटिशन नहीं है इसका मैंने चार पार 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 दोग शो इसका कहते है रहे है फश्टाइम मेरे पास भी आतर तीरा सल में और यह देख लो जी अंकल जी उठागे ला रहे हैं बच्चे नीचे नहीं रखेंगे और यह कलर देख लो फश्टाइम यह कलर ज्यादा खूब सूरूत लगा भी अश्टा माय लेकिन बोलने वाले सो दोर है मतलब इसकी टेल नीचे आती है जैसे किसी हो डॉग भी आती राजा पले हमकी और यह टेल नीचे रखते है और यह इसकी पूजिशन है कि आप इस तरह से देख सकते हो हाइट इसकी 30 इंची तक जाती है बक्की तो फुर्तीली है डॉग यह मानना पड़ेगा टिक के बै रिष्ग गो इसब सर्फ यूँकर से रिष्ग Yeah की फीमयल हा गी फीमल की कॉइलिटी आप देख सकते हो कि शी क्यासी क्वालिटी है यह बच्चा इसी No Ni Can यह पास है यह पास है मिरे बड़ी वाली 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 निकल दे गई लाल वाली निकल दे तो टोटल इंडिया में आप कह सकते हो कि इसी गाव में यह पीछे भी दिखा दूंगा आपको और यह देख लीजे आपको यह ब्रीड कैसी लगी जुरूर कमेंट करना ताकि हमें भी पता लगे कि आसी ब्रीड को परमोड करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए कमेंट आएंगे तो आगे फिर से लाएंगे और इसका भी देख लीजे कमर पर उल्टे बाग और दोस्तों यह आगी इनकी दूसरी फीमेल यह भी एज कितनी है अब यह कोड़ी आप तो काफी टाइम से देखते हैं आपको दी पता ही तीन साल तो होगी यह पांट साल की है य यह वैसे भी रफ और तफ वाले डॉग है अपने आपको साफ रखने वाले डॉग है तभी आप इनको वो नहीं कर सकते हैं कि यह इसके में देखने क्या कि आप आसकते हो यहां पर कैनल भी इनका देखिए बच्चे देखिए मदर फादर देखिए फिर आपको पता अपने अपने अच्छे बले रिज बैग दिखाए इसका शॉट भी डालते हैं मजा आएगा लोगों को थेंक्यू बाई बाई कमेंट कर देना प्लीज